मिरो आत्मियता आज मां मानव साध्धे उपसुत्र दुई मां चर्चा करचु उपसुत्र एक मां आमिले सरेर छूटे पचिक अवस्था आया अनुभब गर्यूं इरित्युलाई अनुभब गर्यूं ताज यही अनुभब लाई संगाल देए अब जिवन को द्वी मुख्य भाग जिवन संचालन को मुख्य द्वी योटा संस्था बुद्धी र रिदे बुद्धी संस्थालाई बाहेरी इंद्री अहरू कुक्कारेमा लेंच बने भित्री अंदस्का मन चित्त अंक्यार आदी जन कारेचन एसलाई रिदे केंद्रमा समेटींच अब यहां द्वी खाल को मानिश हुँचा जाधारन त द्वी खाल को मानिश है मिले बाहेरेद देखना सक्चाँ गुणत सभावत त त्योग सरीर माने इस्त्री र पुरुष कुजण बिभाजन छ योग सभावत पन प्रकिर्ते प्रविडते आदी तह मानिश इने दुई मद्धी एक बाटा संचालित भयकुर देख चांग, यो साधारानता अबई तो इन दुई लाए ठीक सांग याता इन दुई लाए नहीं जान्नु परने छा आज दुई लाए नहीं आज योग एक भयर जो चल्दा छा उता महामानव नहीं भयो तर जो मानव उसको अपांगता नहीं सही वो एवटामा एदी पोख्ष्ट भयो बने और को लाए बनी हासिल करने सहत बन जो राज एक एक महामी पख्ष्ट बनने छां। जो बुद्धि द्वारा संचालीत छन्ट उन्हें को लागी आज को अभ्यास रहने छां। केंदरी त्फ बन्नू कुनीपनी एक चीज मां केंदरी त्फ बन्नू केच्ट बाहरी इंदरिय लाई ले रहोष यतो आपनों चिंतान लाई ले रहोष यह ध्यान को उने पनी साधानामा होष जन्सुके महोस बहुती क्युप्ले केन्रीत रहने अभ्यास इसका अभ्यास अल्लाखाउं चान अज़ा धेरेपपनी हमेले आर्जन गरना सक्छाउं इसका अफे अल्ले आर्जन गरना हो हर चीज हर ठाउं हर परसंग विशे आदिमां हमें केंद्रीत होना सीखन सक्छूं ती अभ्यास हो और को हो ए रिधे द्वारा जो संचालित रहंचन गुणा तह त्यों इस्त्री रो साधार्णत यो जुशुकी मैं पनी अब रिधे द्वारा जो संचालित चन उन्हें हरू को लागी बिलीन ताको अभ्यास एसमा पनी लाखों में सुद्र हरू बनना सक्छान आमीले बिलीन तालाई अभ्यास गरना पर हर चीज हर अभ्यास मा बिलीन तालाई समेटना पर बिलीन ता सहित अभ्यास गरना पर एति दोई कुरार जाने वने साधाकले आफ़े अभ्यास गरने जुआ रिदेह को लागी बिलीन ता रो बुद्धी को लागी केंड्रीत ता अब यो एक एक में गहरा चार्चा गरों जब हमी बुद्धीक रुपले द्वारे संचालीद चुम्न तत्य हां केंड्रीत अभ्यास द्वार रोहारा चार्च रिदेह जब तेसरो आँखा संचालित बनच, जब तेसरो आँखा खुल दाच, तो तेस तेसरो आँखा बाटा सुत है रिदे, कुद्वार खुल दाच तो एस मनिशको तेसरो आँखा यो विज्ञान है जण दे न फेरी। आ मी चक्रध्यान कॉंडलिनी ध्यान आदि मैं तेसरो आँखा लाई जान न सब्चूँँँआ। अब एस मा थी अभ्यास इस शरीर को एस माथिलो भाग एस विशुद्ध चक्र भंदा माथि को सबी ग्यानिन्द्री हर को द्वार जुन्छ इद्वार लाई एक एक अभ्यास गर दे या समग्र रुपले अभ्यास गर दे एस केंद्रीद अभ्यास हामेली सहर्ज रुपमा फलीद गरना सकें उपने बावदिक्ता द्वार संचालीद मानीश पने एति सहल्च रुपमा अध्यात्मिक द्वार वा रिधे को द्वार खोलना सक्षें बन्दाचन ता फेर यानि रिधे द्वार संचालीद रिधे संस्तालाई बनी आम गया अभ्यास करना सकें उपयो करना सकें बनी जिबन को अपांगता समापता हुन्चा उप्तुना मानाव बन्दाच इस सीर मा जिन द्वार चन अखा कान इन्दी द्वार इन्हरूलाई हाथ ले बन्दागरों सबहिला बन्द अब यू बन्द भय पचे ततका तेस तेसरो आखा को कारे जागरी धुन्चा का तेस तेसरो आखा मा ध्यांदैंजंगों पूरा आखा बन्द गरूंग तेसरो आखाम ध्यांदैंगों ध्यान को अभ्यास मा एस अग्यां चक्रोग को ध्यान मा जुन जानकारी दियेगो छो एस लेपनी फाइदा गर्छ। पूरा धारणा लाई ठीक बीच मा एस आखिवाउं को बीच मा या निधार को ठीक बीच मा इन दूइठामा जहां बाई पनी संपून द्वार लाई एकाग्र गर्न सक्किन पनी एकाग्र गर्दै सबही लाई यहीं धारण गर्न सक्किन पनी आमी एरी धेगो ढग्ट ग्याउने छों जब तेस्ट्रु आखा संचाली थुँँँछ सक्षी बन्दश रतेस्ट्रु शक्षी बन्नु भनेगो रिदे को द्वार खुलनु हो अब इसरी नहीं हमीं रिदे माझाओं जब हमें बिलीन तक को अभ्यास गर्चाओं इस बाहरी इंद्रिय लाई रिदे मालाए रहा बिलीन गर्दु कि अब करें कि अब करें कि अब करें कि सभी सुत्र मां हमें जी शरी लाई जुन सिथीलता को अभ्यास दिये करते हूं कि इस अभ्यास लेपनी बिलीन ता लाई अजा सहस गर्दाच। और यहां पनी लाखों अभ्यास गर्ना सक्च। हर चीज हर ठाउम हर परसंग लाई लेर इस बिलीन ता को अभ्यास गर्ना सक्च। रिदय मां बिलीन हुन। तयो भावनालाई लेर बिलीन ता सहज बन्च। रब्बावदिक्तामा विचार को एकाग्रता। मन्र विचार लाई यहां बंद गर्न। एकाग्रतामा इद्दुवे लाई बंद गर्न। तो तेहां अचानक एरी देद्वार खुल छ। सहस्त्र, सहस्त्र चक्र को जुन। तैतन निता च। एसलाई आर्जन गर्दै। एसलाई हाभी गर्दै। एसको अनुभावलाई ब्यापक गर्दै। चैतन निता को अनुभावलाई ब्यापक गर्दै। बवदिक ता। अनि एस केंड्रीत अभ्यास। अनि रिधेमा बिलींता। मन लाई बिलेगर्ण। मन लाई छोड़ी दिन सागर जस्ते इरतेश सागरमा बिलाउन। या सागरलाई हर चीजलाई इन्रियलाई रिधेमा लाईर बिलींगर्ण। आप हुमा जागरीद भयक है जुन्सुंके परसंगलाई बाहिर समग्रमा समग्रमा सएरगर्ण। जस्तो आवाज लाई आवाज मा आवाज मा बिलींगर्ण। आखालाई एक मा खाईना समग्र तामाई हेरन। एवटा मात्र चेज लाई होईना समग्र सहीत हेरन। एस आखा को जुन्द। पूरा एरिया छा। एस त्लाई समग्र रूप्रे हेरन। और एसमा इंग बिलेन हुन। रिधे द्वारा बिलेन हुन। या बाहिर को एक एक चीज लाई भाब पुरुबक्ष। कारूमेक भाब ले प्रेम पुरुबक्ष। तया इस भाब द्वारा रिधे मा समग्रुबक्ष। तीनलाई इर्टिदे माले इंग बिलेन गरुब। इस द्वारा चैतनेता, मक्षेता, अग्या, अग्ये। जुन अलोवकेक दाचा, यो अलोवकेक दालाई हासिल गर्णू नहीं हो। हर छान अलोवकेक सक्ति लाई बनाई राखनू। अलोवकेक सक्ति जती ब्यापक हुदेई जान्च। एतने हामी आपनो अभ्यासमा पक्ष्ट बन देई जान्च। यो अभ्यासरू पक्ष्ट रप्षिद्ध बननू बनेको, अलोवकेक दाच ब्यापक बननू। अलोवकेक दाच तूट दाईना। नहीं बनी छान्च न तूटोस। तो काम गर्दा होस या जेशुकी गर्दा होस जुन्सुकी अवस्थामा होस तो बवदिक कारे होस या सरेलिक कारे जुन्शुकी गर्दा अलवकीत दा चाइतन्य दा मक्षे ना सरे औरी मिर्जा होस तो आभच्थामा होस तो अवस्था नगुमस ट्रेस को अभ्यास द्रेस लाई त्रिवा दिन ज़ रामी जिबन को विकास लाई अज़ति प्रता दिन सब्चु आज़क लागे दिन है